Holi का बहुत ही अच्छा त्यौहार आने वाला है, ऐसे में हम सभी घरों में gujiya ज़रूर बनाई जाती हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं mawa gujiya. Hello friends, welcome to my channel Manu ki Rasoi. Gujiya बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक मिक्सिंग बॉल लिया है। आप परात, थाली कुछ भी ले सकते हैं। 400 ग्राम हमने लिया है यहाँ पर मैदा, 100 ग्राम लिया है देसी घी, डाल करके अच्छे से मिला देंगे। तो ये मोयन डालने के बाद अच्छे से मोयन लगा देंगे हम, हाथों से रब करते हुए इस तरह से मिला देंगे। अब थोड़ा सा डालेंगे नमक, 2 से 3 पिंच हमने यहाँ पर नमक डाल दिया है, इससे टेस्ट और ही एनहांस हो जाएगा gujiya का। नमक डालने के बाद हम अच्छे से मिला देंगे। तो इस तरह से लड्डू बनने लगा है, तो मतलब परफेक्ट मोयन इसमें पड़ गया है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हम आटे को गूंद लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा एक साथ पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा-थोड़ा ही पानी डालना है और आटे को इस तरह से समेटते जाना है। आटा गीला बिल्कुल नहीं होना चाहिए, वरना gujiya ख़राब हो जाएंगी, अच्छी नहीं बनेंगी। तो इस तरह से हमें सख्त आटा लगाना है, हाथ से मसलते हुए इस तरह से आटे को हमने यहाँ पर समेट लिया है। अब इसको हम रख देते हैं 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए। तो इस तरह से ढक करके रख देते हैं। अब चलते हैं stuffing तैयार कर लेते हैं। तो गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दिया है, डाल दिया 1 चम्मच देसी घी और ये ड्राई फ्रूट डाल करके भून लेंगे। तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट हमने कट नहीं किया है, साबुत ही भूनेंगे। काजू, बादाम और पिस्ता लिया है और ये कोकोनट हमने ग्राइंड कर लिया है, इसको भी भून लेंगे। हल्का ही हल्का भूनेंगे और निकाल लेंगे। तो ये नारियल भी हमने भून लिया है। अब चलते हैं इनको हम कूट लेते हैं। तो थोड़ा सा इस तरह से दरदरा ही कूटेंगे, बहुत ज़्यादा हमें बारीक नहीं कूटना है। आप चाहें तो मिक्सी के जार में डाल करके भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन मोटा ही रखना है। अब इसको हम डाल देंगे, खोए के साथ मिला देंगे। तो यहाँ पर हमने 400 ग्राम khoya लिया है। खोए को हमने भून लिया है। ये होममेड khoya है, आप चाहें तो मार्केट से भी ला सकती हैं। तो खोए के साथ हमने ड्राई फ्रूट पिसा हुआ डाल दिया है और किशमिश और ये नारियल, इन सबको डाल करके आधा छोटा चम्मच डाला है इलायची पाउडर, मिला देंगे अच्छे से। 150 ग्राम हमने यहाँ पर लिया है चीनी। चीनी आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के हिसाब से, जैसा आप पसंद करते हैं। हाथ से अच्छे से मिला देंगे। तो ये stuffing तैयार हो गई है।
अब चलते हैं, आटा चेक कर लेते हैं। तो देखिए आटा भी सेट हो गया है यहाँ पर, लेकिन हाथ से थोड़ा सा और अच्छे से मसल देंगे इसको, ताकि पूड़ियाँ जो हैं वो अच्छे से बन जाएं और टूटे ना। अब इसको दो भाग में इस तरह से हम तोड़ लेंगे और सिलेंडर के तरह इस तरह से रोल बना लेंगे। अब इसको चाकू से काट लेंगे, बराबर पीसेस में काटेंगे ताकि लोइयाँ बनाने में हमें इजी हो जाए। तो इस तरह से बराबर पीसेस में हम काट लेंगे। एक पेड़ा इस तरह से उठाएंगे, हाथ पर रखेंगे, राउंड घुमाते हुए दबा देंगे। तो इस, इस तरह से हम सारी लोइयाँ बना लेंगे। उसके बाद हम इसको बेलेंगे। तो इस तरह से खुलेंगी, मतलब फटेंगी बिल्कुल नहीं, आसानी से बेल जाएंगी। और हमें यहाँ पर आटा या घी लगाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो देखिए बिल्कुल फटी भी नहीं है और आटा घी हमने बिल्कुल नहीं लगाया है। तो बहुत ज़्यादा मोटी या बहुत ज़्यादा पतली, थोड़ी पतली ही हमको रखना है, बहुत मोटी नहीं रखना है, इतनी थिकनेस हमको चाहिए। और यहाँ पर हमने लिया है ये gujiya बनाने का सांचा मोल्ड। इसमें हमने ऑयल लगा लिया है, ग्रीस कर लिया है ऑयल से। अब एक पूड़ी उठा करके इस तरह से रखेंगे। तो सारी पूड़ी हम बनाने के बाद ही gujiya बनाना स्टार्ट कर देंगे, तो हमारे लिए इजी रहेगा। साइड में लगाएंगे पानी और बीच में इस तरह से stuffing भर देंगे और मोड़ करके दबा देंगे, अच्छे से दबा देना है। और हाथ से इस तरह से निकाल देंगे किनारे का, या आप चाहें तो इस तरह से चाकू से निकाल दीजिए, चाकू से भी बहुत स्मूथली निकल जाएगा और gujiya अच्छी परफेक्ट बन करके तैयार हो जाएंगी। तो इस तरह से gujiya खुलेंगी भी नहीं। तो ये देखिए कितनी अच्छी और स्मूथ gujiya बन करके तैयार हो गई है। वापस उसी तरह से सांचे में हम रखेंगे एक पूड़ी और साइड से लगाएंगे पानी और बीच में ही रखेंगे ताकि gujiya खुले ना। इस तरह से हम सारी gujiya बना करके रख लेंगे। तो अब चलते हैं ऑयल चढ़ा देते हैं। जब तक हम gujiya भर रहे हैं तब तक ऑयल भी गर्म हो जाएगा। तो यहाँ पर ये gujiya हमने सारी बना लिया है और एक साथ बना करके हम तलेंगे इनको। और ऑयल भी गर्म हो गया है तो ये gujiya हम डाल देंगे इसमें। और दो दो चार चार करके हमें नहीं तलना है, एक साथ हम ज़्यादा से ज़्यादा gujiya तलेंगे ताकि इसमें बबल्स ना आए, और आए भी तो बहुत ही कम आएंगे। तो इस तरह से बबल्स नहीं आएंगे और gujiya भी अच्छे सिक जाएंगी। तो इनको हम थोड़ी देर के बाद इनको पलट देंगे। तो पलटने में थोड़ी दिक्कत होती है, पलटना बिल्कुल नहीं चाहती हैं, बहुत मुश्किल होता है इनको पलटना। तो इस तरह से उलट पुलट करके हम दोनों तरफ से gujiya को सेक लेंगे।
तो ये इस तरह से ब्राउन अच्छे से सेकेंगे gujiya को। तो gujiya हमारी ये सेक करके तैयार हो गई है। देखिए बहुत ही अच्छी बन गई है gujiya. तो अब इनको हम निकाल लेते हैं। गैस की फ्लेम हम एक बार ऑयल गरम कर लेंगे, उसके बाद लो कर देंगे। धीमी आंच पर gujiya को सेकेंगे। तो ये बहुत ही खस्ता टेस्टी gujiya बन करके तैयार हो गई हैं। आप लोग भी ज़रूर होली पर बनाएं और अपना फेस्टिवल एंजॉय करिए। हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी अपनी ओपिनियन हमें ज़रूर लिखिएगा। आई होप कि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.